सो, नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो फ्रेंड्स, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट की emd refund letter के ऊपर कि सर हम लोगों को emd refund letter जो होता है उसको लिखना सिखाइए, वो किस तरीके से लिखा जाता है। तो इसमें आप लोगों के बहुत ज़्यादा डाउट्स थे, तो इस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो लेके आ चुका हूँ। इसमें मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। एक आप लोगों को एक ड्राफ्ट लेके आया हूँ आप लोगों के लिए, जिसमें आप लोगों को बताऊँगा कि emd refund letter लिखा कैसे जाता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखना, कोई भी स्टेप मिस मत करना, एंड तक देखना, ताकि आप अच्छे से सीख पाएँ कि आप अपने क्लाइंट से जब आप एक टेंडर के अंदर ईएमडी भरते हैं और जब उस ईएमडी को वापस लेने का टाइम आता है तो उसके लिए जो लेटर लिखा जाता है वो कैसे लिखा जाता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ, एजुकेशनल वीडियो डालूँ, तो आप लोगों के पास को नोटिफिकेशन आ जाए और आप वो वीडियो देख सकें। सो, ये एक emd refund letter का फॉर्मेट है जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। तो इसमें डिटेल कैसे फिल होगी और आप लोग किस तरीके से emd refund letter लिखेंगे अपने क्लाइंट को, तो वो इस वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं टू लिखा हुआ है, तो टू मतलब क्लाइंट का एड्रेस कि जिसको हम लोग लेटर लिख रहे हैं। तो जिस भी आप क्लाइंट के लिए ईएमडी मंगाना चाहते हैं, रिफंड मंगाना चाहते हैं, जिसके लिए आप लोगों ने टेंडर भरा था, उसका एड्रेस आएगा पूरा। राइट हैंड साइड में आप देख रहे हैं डेट है, तो जिस भी आप तारीख में आप emd refund letter लिखेंगे तो वो आप लोग को डेट डालनी है। डेट आगे पीछे नहीं होनी चाहिए, जिस जिस डेट को आप लोग emd refund letter अपने क्लाइंट को भेजेंगे वो डेट डालनी है यहाँ पे। Then client address डालने के बाद आप लोग नीचे देख रहे हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट मतलब आप किस रिगार्डिंग ये लेटर लिख रहे हैं। तो ये जैसे लिखा हुआ है रिक्वेस्ट टू रिफंड ईएमडी की हम लोग जो ईएमडी हम लोगों ने फिल की थी टेंडर सबमिशन के टाइम, हम लोग उसका रिफंड मंगाना चाहते हैं। Then नीचे हम लोग सैल्यूटेशन डालेंगे डियर सर, आप लोग ये रिस्पेक्टेड सर या आप लोगों का जो मन हो आपको डाल सकते हो, बट डियर सर है एक नॉर्मल आप लोग ये हर लेटर में आप लिख सकते हैं। आप नीचे देख रहे हैं वी, वी के बाद मैंने आप लोग को एक जगह छोड़ी हुई है, यहाँ पे आप अपनी कंपनी का नाम डालेंगे कि वी जो भी आपकी एक्स वाई जेड कंपनी है, तो आप वो कंपनी का नाम डालेंगे। Feel delighted to bid for tender floated by, floated by के बाद आएगा आपका क्लाइंट का नाम। आप जिस क्लाइंट के लिए आप लोग टेंडर फिल करते हैं, सपोज कीजिए आप बिहार पुलिस के लिए टेंडर फिल करते हैं, तो जो वो टेंडर होता है, वो टेंडर अथॉरिटी जो होती है वो बिहार पुलिस का नाम आएगा यहाँ पे कि जो भी आप लोगों ने टेंडर निकाला है, bid for tender floated by Bihar police against tender, फिर यहाँ पे टेंडर का नाम आएगा। तो ये जो ब्लैंक डिटेल जो स्पेस है यहाँ पे टेंडर का नाम फॉर कि जिस भी सब्जेक्ट के लिए वो टेंडर निकाला है उसने, सपोज कीजिए उसने सप्लाई ऑफ स्टेशनरी का निकाला है, तो tender for supply of stationery, जो भी उसका सब्जेक्ट टाइटल होता है टेंडर का, वो यहाँ पे आएगा।
इसके बाद देखिए with reference to that we had submitted the EMD transferred through, कि जो हम लोगों ने EMD भरी थी वो किसके थ्रू भरी थी, ट्रांसफर थ्रू। या तो हम लोग यहाँ ऑनलाइन पेमेंट लिखेंगे कि हम लोगों ने ऑनलाइन पेमेंट के थ्रू हम लोगों ने फिल किया था, ठीक है, या फिर हम लोग डिमांड ड्राफ्ट, कि हम डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू हम लोगों ने अपनी EMD दी थी, या हम लोगों ने बैंक गारंटी। तो ये तीन जो भी आप जिस भी तरीके से आप लोग अपना EMD आप लोग सबमिट करते हैं टेंडर के टाइम, तो आप लोग यहाँ पे वो चीज़ डालेंगे। देन आपको लगा detail has been provided underneath for your perusal. तो यहाँ पे आप अपना बैंक का नाम डालेंगे कि जिस अकाउंट से आप लोगों ने EMD सबमिट करी थी वो अकाउंट का ना, जो उसका बैंक का नाम आएगा। ट्रांजैक्शन नंबर, अगर आप लोग DD बना रहे हैं, डिमांड ड्राफ्ट बना रहे हैं तो DD का नंबर, अगर आप लोग बैंक गारंटी बना रहे हैं तो बैंक गारंटी का नंबर, या आप लोग ऑनलाइन पेमेंट करते हैं NEFT के थ्रू करते हैं तो जो NEFT का नंबर, जो UTR number आता है वो आएगा यहाँ पे। नेक्स्ट में अमाउंट, अमाउंट में आप लोग को जितने की आप लोग की EMD वो डालेंगे। डेट ऑफ ट्रांसफ़र कि जिस तारीख में आप लोगों ने EMD fill की थी। सपोज़ कीजिए बहुत बार क्या होता है कि ये जो टेंडर की डेट होती है, सपोज़ कीजिए टेंडर की डेट है 1 अप्रैल 2021, ठीक है, बट हम लोगों ने 10 दिन पहले ही उसकी EMD डाल दी है। तो यहाँ पे जो डेट ऑफ ट्रांसफ़र, जिस तारीख में आप लोग EMD सबमिट करते हैं या जिस तारीख में आप लोगों का DD बना होता है, तो जिस उस उस जो डेट आप लोग को यहाँ डालनी है। टेंडर नेम, कि जिस टेंडर के लिए आप लोग बना रहे हैं, जो हम लोग यहाँ ऊपर डाल रहे थे नाम, वही नाम आप लोगों का टेंडर नेम में आएगा। अब नीचे देख रहे हैं unfortunately we could not qualify the tender. तो अगर हम ये लाइन लिखते हैं we could not qualify the tender, तो इसमें आप लोगों का सब कुछ आ जाता है, चाहे आप लोग टेक्निकली डिस्क्वालीफाइड हुए हों या आप लोग फाइनेंशियल डिस्क्वालीफाइड हुए हों। तो ये एक कॉमन लाइन है, आप लोग ये लिख सकते हैं therefore you are requested to refund the EMD of the above amount at the earliest, कि जो हम लोगों ने ऊपर अमाउंट डाला है वो EMD हम लोगों को रिफंड की जाए एट द अर्लीएस्ट, जल्दी से जल्दी, ठीक है। अब नीचे आप आएंगे, नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पे आप लोग को क्या करना है, अपने मेंशन द डिटेल ऑफ आपकी कंपनी का नाम, कि जो भी आपकी कंपनी का नाम है आप यहाँ डालेंगे फॉर योर रेफरेंस। अब यहाँ पे आप लिखा इन्वेस्टर कस्टमर नेम, तो यहाँ जो भी आपकी कंपनी का नाम है XYZ कंपनी, आप उस कंपनी का नाम डालेंगे। बैंक नेम, आपका जो भी बैंक नेम है, जिसमें सपोज कीजिए क्या होता है ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफ़र करिए तो वो ट्रांसफ़र तो आपके अकाउंट में आएगा, तो उस केस में आप लोग यहाँ पे अपनी बैंक डिटेल जो होती है आपकी कंपनी की वो डाल के देंगे। यहाँ पे आपका बैंक नेम आ गया, जो भी आपका बैंक नेम है, सपोज किया IDFC बैंक से बनाया आप लोगों ने, PNB से बनवाया है, तो वो आपका पूरी जो आपका बैंक का नाम होता है वो आएगा। नीचे बैंक एड्रेस, तो आप लोगों का है पूरा बैंक एड्रेस आएगा, जो भी आप लोगों का बैंक एड्रेस जहाँ पे आप लोग उसकी ब्रांच है वो डालनी है आप लोगों को। अकाउंट टाइप, आपका वो अकाउंट किस टाइप का है, आप लोगों का CC अकाउंट है या वो आपका सेविंग अकाउंट है, ठीक है, तो जो भी आपका अकाउंट टाइप है आप लोगों को वो डालना है। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है आपका, और नीचे आप लोगों का IFSC कोड डालना है, जो भी आपका बैंक का IFSC कोड होता है वो डालना है।
अब नीचे आप लोग क्या लिखेंगे, thanks and regards for आपकी कंपनी का नाम, जो भी आपकी कंपनी का नाम है आप वो डालेंगे। ऑथराइज पर्सन नेम, कि जो भी आपका कंपनी का ऑथराइज पर्सन है जो टेंडर में आप लोगों का साइन करता है या टेंडर रिलेटेड जितने काम होते हैं उसके लिए जो साइन करता है उसका नाम आएगा, उसकी डेजिग्नेशन आएगी, उसका मोबाइल नंबर आएगा, उसकी ईमेल आईडी आएगी। तो ये आप लोगों का एक जो पूरा EMD refund letter है वो इस तरीके से लिखा जाता है।
तो I hope आप लोगों को जो मैंने अभी आप लोगों को एक ड्राफ्ट दिखाया है, ड्राफ्ट से समझाया आप लोगों को किस तरीके से लेटर लिखा जाता है, emd refund letter लिखा जाता है, तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि लेटर को लिखा कैसे जाता है। छोटी छोटी चीज़ें बताई मैंने आप लोगों को कि किस जगह क्या लिखा जाता है, क्या क्या डिटेल फिल करनी होती है emd refund letter के अंदर। तो अगर आप लोगों का अभी भी कोई डाउट है emd refund letter से रिलेटेड या ईएमडी से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप लोगों का, क्योंकि ईएमडी के रिलेटेड मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी हैं कि ईएमडी किस टाइप की होती है, ईएमडी होती क्या है, और ईएमडी के बारे में बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं। तो उसका जब आपका लिंक मैं आप लोगों को आई बटन में डाल दूँगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, तो आप लोग वीडियो जाके देख सकते हैं और ईएमडी से रिलेटेड सारा ज्ञान, सारा जितना भी कंटेंट है आप लोग सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे मेरे नेक्स्ट सो चलिए दोस्तों मिलेंगे मेरे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।